ये बात है अक्टूबर 2022 की कि जब हमने पाकिस्तान से इटली के लिए फ़्लाइट पकड़ी और वो फ़्लाइट जो पकड़ी हमने, हमारी लाइफ जो है वो बिल्कुल ऐसे 180 डिग्री पे घूम गई। वो कहते हैं ना कि स्ट्रगल, रियल स्ट्रगल, जो लाइफ का जो रियल स्ट्रगल है वो उसके बाद स्टार्ट हुई। उस स्ट्रगल के बाद अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कुछ सीखा और बहुत कुछ पाया। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले thank you everyone for supporting me और मुझे बर्दाश्त करने के लिए सबसे बढ़कर। और आज इस स्टेज पर जहाँ है, जहाँ मैं हूँ इस वक्त, तो ये सब मेरी फैमिली की वजह से है, मेरे अम्मी अब्बू की वजह से है। And it's an huge achievement for me. और आप कह सकते हैं और मैं प्राउडली कह सकता हूँ कि ये मेरे गोल्स की तरफ एक और स्टेप है, one step towards my goal. मेरी ऑडियंस जो है, जो मुझे देखती है और जो मेरी वीडियोस देखते हैं लोग, तो वो तकरीबन जो है वो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, बिल्कुल मेरी तरह, और जिनके बड़े बड़े ख्वाब हैं और यकीनन मेरी तरह उनकी भी कोशिश है कि वो अपने उन ख्वाबों को पूरा करें और I know कि वो अपनी भरपूर कोशिश करते हैं। सो यार ये वीडियो जो है आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करने के लिए है कि मेरे जो है वो 10,000 Subscribers यूट्यूब पर कंप्लीट हो चुके हैं। सो मैंने सोचा कि यार आपका सबका शुक्रिया अदा करूं और बहुत छोटी सी वीडियो बनाऊं और इसमें ना मैं कुछ जो है वो अपनी लाइफ के छोटी छोटी ना कुछ स्टोरीज़ आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। ये बात है मेरे बैचलर्स की, जब मैं पाकिस्तान में जामिया कराची कराची यूनिवर्सिटी से बैचलर्स कर रहा था, तो काफ़ी हमारे दोस्त होते थे और आपको पता है हमारे यहाँ का माहौल, शाम में चाय के ढाबे पे बैठना, चाय पीना और ये सब, तो मतलब ऑलमोस्ट हम रोज़ जाते थे चाय पीने के लिए और आपको पता है वहाँ क्या डिस्कशन होती है। तो वहाँ पर मैं हमेशा की तरह बड़ी बड़ी बातें करता था। तो मेरे कज़न और मेरे दोस्त अगर वो वीडियो देख रहे हैं तो वो जान जाएंगे, जब मैं उनसे कहता था यार लाइफ में ये करना है वो करना है, तो मुझे आगे से कहते थे भाई अपनी शक्ल देख, अपनी हाल अपने हालात देख, अपनी हैसियत देख, उस हिसाब से बात कर। तो मैं आ, कुछ इन्फ्लुएंसर से बहुत ज़्यादा इंस्पायर था और हूँ और अभी भी मैं उनको सुनता हूँ। तो वो ये कहते थे कि आप ख्वाब देखो और बड़े बड़े ख्वाब देखो और उन ख्वाबों को पूरा करने के लिए आप मेहनत करो और कोशिश करो। और यही बात मैं उनको समझाने की कोशिश करता था और वो मेरी बिल्कुल भी नहीं मानते थे। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बहुत मेहनत की और आपका भाई आज इस स्टेज पर है। जैसा कि मैंने बताया कि मेरी ऑडियंस जो है तकरीबन मिडिल क्लास है, लोअर मिडिल क्लास है, तो उस हिसाब से मैं अपनी कुछ स्टोरीज शेयर करना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं कि यार इलियास भाई आप मतलब अभी रिप्लाई नहीं देते, बड़े हो गए, रूड हो गए हो, या आप वहाँ कैसे पहुँचे, या इतना आसान है वहाँ पहुँचना या इतना मुश्किल है। तो मतलब बहुत सारे सवालात और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जब मैं अपना बैचलर्स कर रहा था तभी मेरे जहन में चल रहा था कि नहीं यार यहाँ गुजारा नहीं हो रहा, बस किसी तरह पाकिस्तान से निकलना है और कुछ ना कुछ करना है। तो जब अभी ये मैंने सोचना स्टार्ट किया था तो कोई रास्ता नहीं था और कोई प्लानिंग नहीं थी। मैं ये कह सकता हूँ कि यार मुझे पता नहीं था कि कहाँ से जाना है और कैसे जाना है। बस मेरे जहन पे जो बात सवार थी वो ये थी कि बस मैंने किसी तरह पाकिस्तान से बाहर निकलना है। क्यों? मैंने देख लिया था यार वहाँ पर दो टके की इज़्ज़त नहीं होती। खैर अब टका भी बहुत ऊपर पहुँच गया, तो कोई इज़्ज़त नहीं होती, कोई वैल्यू नहीं है, ये आपको पता होगा। तो खैर जब मैं अपने बैचलर्स में था, मैंने फ़र्स्ट ईयर से ही स्कूल्स और ट्यूशन्स में पढ़ाना स्टार्ट कर दिया और बहुत थोड़े थोड़े पैसे वहाँ से मेरे सेव हो जाते थे और फिर मेरे जो थोड़े बहुत शौक़ होते थे मैं वहाँ से कर लिया था। जैसे घूमने फिरने का कीड़ा जो बहुत शुरू से है, तो दो चार महीने पाँच महीने या साल पढ़ा लिया, थोड़े बहुत पैसे जमा हुए, उससे घूमने फिरने निकल गए। और आपको ये बात पता होगी कि पाकिस्तान में ग्रोथ कितनी ज़्यादा है, आप मेहनत कितनी करते हो और आपको ग्रोथ कितनी मिलती है और आप ग्रोथ करते कितने हो, ये आपको आइडिया होगा। तो जैसे मैंने बताया कि मैं स्कूल्स और ट्यूशन्स पढ़ाता था, उसके बाद ले दे के फिर हम हो गए ग्रेजुएट और बेरोज़गार ग्रेजुएट एज़ यूजुअल सबकी तरह। तो फिर हुआ ये कि मैं उसके बाद अपने होम टाउन चला गया, मैं गिलगित चला गया। तो वहाँ पर आपको पता होगा ज़्यादातर कॉन्सेप्ट ये है कि गवर्नमेंट जॉब गवर्नमेंट जॉब, तो सबकी तरह हम भी वहाँ चल पड़े, बहती गंगा में कूद पड़े। और फिर वहाँ पहुँचे तो पता चला कि भाई कोई सीन है ही नहीं। तो जिस जिसने बड़ी बड़ी बातें की थी, बड़े लारे दिए थे, तो सब के एक्सक्यूज़ेस कि यार ऐसा होता है वैसा होता है। तो खैर वहाँ फिर हमने एक प्राइवेट कंपनी में मैंने एक जॉब स्टार्ट की। वो फार्मास्यूटिकल कंपनी होती है कि वहाँ डॉक्टर्स के पास जाके आ, मतलब क्या है, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव होता है कि यार आप ये वाले प्रोडक्ट्स लिखो, ये वाले प्रोडक्ट्स लिखो। तो मतलब मैंने वो जॉब स्टार्ट की, दो तीन महीने मैंने वो जॉब की थी। तो वहाँ पर हमारे यहाँ पाकिस्तान में आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि वहाँ मैं था तो ग्रेजुएट ना, मैं मतलब जैसी भी मेरी जॉब थी तो था तो मैं ग्रेजुएट ना, मतलब आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं जब हम मैं या हम डॉक्टर्स के पास जाते थे ना कि यार प्लीज़ ये आप प्रिस्क्राइब करें, मतलब ये वाले अपनी प्रिस्क्रिप्शन में इस मेडिसिन को भी ऐड करें, वो आगे से हमें ऐसे ट्रीट करते थे जैसे कि हम इंसान हैं ही नहीं। मैं अपनी बात नहीं कर रहा, कोई भी इंसान हो, जितनी भी कंपनीज़ के, मतलब सबके साथ इसी तरह बिहेव किया जाता था। और यहाँ आने के बाद सबसे अच्छी चीज़ जो मुझे लगी ना वो ये है कि यहाँ पर जो सफाई करने वाला या कोई भी हो, सबको बराबर देखा जाता है। कोई ऐसा नहीं है कि वो भंगी है, कोई ऐसा नहीं है कि वो चपड़ासी है या वो चौकीदार है या वो डिलीवरी राइडर है, सबकी ही उतनी इज्जत है। एक दिन हुआ ये कि हम काम पर थे और आपको पता है ये सारा काम जो होता है बाइक बाइक पर होता है कि एक मेडिकल स्टोर से दूसरे मेडिकल स्टोर जाना, एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल जाना। तो शाम का वक्त था, पाँच नवंबर 2021, मामूल के मुताबिक मैं जॉब पर था और इसी दौरान हुआ ये कि मैं बाइक पर था, थोड़ी बहुत स्पीड थी मेरी नॉर्मल जो होती है, और इतने में एक ज़यीफ़ आदमी बिल्कुल अचानक से बीच रोड में आ गया और उसको बचाते बचाते मैं कूद पड़ा और मेरा पैर जो है वो हो गया फ्रैक्चर दो जगहों से, और इतना बुरी तरह हुआ था कि मतलब एक डेढ़ महीने मुझे उठा उठा के वॉशरूम लेकर जाते थे। मतलब इतनी ख्वारी पहले से चल रही थी ज़िंदगी में, तो ऊपर से एक ये मुसीबत भी टूट पड़ी। और ये ये वक्त जो मैंने देखा है वो मुझे पता है और मेरी फैमिली को पता है और मेरे बहुत करीबी कुछ लोग हैं उनको पता है। तो ये बातें शेयर करने का मतलब ये है कि इस वक्त बहुत सारे लोग हैं जो स्ट्रगल कर रहे हैं, तो मैं कोई बड़ी बात नहीं कर रहा या मैं अपनी कोई तारीफ़ नहीं कर रहा, मैंने कोई तीर नहीं मारा है। सिर्फ ये बताने का मतलब थोड़ा बहुत हो सकता है आप लोग मोटिवेट हो जाओ, इंशाल्लाह हो जाओगे। तो इसीलिए सब चीज़ें थोड़ा सा मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो खैर हुआ ये कि फिर आ, हाँ फिर मेरा एक्सीडेंट हुआ। एक्सीडेंट के बाद मैं कोई तकरीबन तीन महीने बेड पे रहा और इतनी ठंड, गिलगित में आपको पता ठंड कितनी होती है, बर्फ़बारी और ठंड, इस तरह दो तीन महीने गुजारे, फिर कराची आ गया। तो लोग बहुत सारे मुझसे सवाल करते हैं कि आपके पास पैसा बैंक स्टेटमेंट का आपने कैसे अरेंज किया, हमारे पास नहीं है, हम गरीब हैं, हमारे लिए कुछ करें। तो मैं यहाँ पर आपको एक बात बताता हूँ कि देखें, अगर आपने आ, कुछ करने की ठान ली है, सोच ली है, सोच लिया है, तो आप उससे पीछे मत हटो, मतलब कभी भी गिव अप नहीं करो। और उस टाइम ना मेरे एक्सीडेंट जब हुआ मेरा, जब मैं मेडिसिन कंपनी में जॉब करता था, तब तक मैं जो है जब फ्री टाइम होता था बैठ के डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ और डिफरेंट कंट्रीज़ में मैं अप्लाई किया करता था। और उसी दौरान मैंने चाइना और ताइवान में अप्लाई एडमिशन के लिए अप्लाई कर चुका था। और जब मैं बेड रेस्ट पर था उसी दौरान मैं दो तीन इंटरव्यूज़ दे चुका था यूनिवर्सिटीज़ को। तो और फिर उसके बाद मेरा चाइना ताइवान में एडमिशन हो गया। और फिर जब मैं इटली का इटली के वीज़ा का प्रोसेस कर रहा था, उसी दौरान मेरा आ, एक कंट्री का मतलब सब कुछ हो गया था, जाके वीज़ा अप्लाई करना था। ताइवान का वीज़ा जो है वो पाकिस्तान से अप्लाई नहीं होता, वहाँ एम्बेसी नहीं है। तो फिर मेरे पास इटली का भी ऑप्शन था, तो मैंने उसको ज़रा सा होल्ड पे रखा। तो ये बताने का मकसद ये कि उस वक्त मेरे पास बैंक स्टेटमेंट के पैसे नहीं थे। तो जब मैं कराची आया सर्जरी के बाद जनवरी में, तो फेब में मेरे फादर जो हैं वो बैंक से रिटायर हुए। तो उस वक्त जो है मैंने अब्बू से पूछा कि आपको जो रिटायरमेंट के पैसे कब तक मिलेंगे, तो उन्होंने बताया कि बहुत जल्द मिल जाएंगे। तो मैंने उनसे कहा कि मैं वो पैसे यूज़ कर सकता हूँ, तो इस तरह बैंक स्टेटमेंट के लिए मुझे चाहिए होंगे। तो उन्होंने कहा why not. तो फिर वहाँ से मैंने अपना जो है इटली का प्रोसेस है वो स्टार्ट किया। अब तब तक मेरे जो डॉक्यूमेंट्स थे वो भी अटैच नहीं थे, क्योंकि मेरी डिग्रीज़ जो है वो दिसंबर में आई थी जब मैं बेड पर था। तो फिर मैं अपनी डिग्रीज़ जो है वो degree attestation, matric, inter board, HEC और मोफा और ये सब जो है मैं आ, मतलब लंगड़ाते हुए किया करता था। ये वक्त मुझे आज भी याद है। तो मतलब एक एक दफ़ा मैं अपने मैट्रिक बोर्ड गया था डॉक्यूमेंट्स लेकर, तो वहाँ पर हुआ ये कि मेरे पैर में दर्द स्टार्ट हो गया। तो इत्तेफाकन मेरा एक दोस्त वहाँ पर आया, दोस्त नहीं स्कूल का फेलो था जहाँ मैं पढ़ाता था, तो वो भी कोलीग था। तो मैंने उससे रिक्वेस्ट की यार कि एक सी एन एस सी की कॉपी रह गई है, तो प्लीज़ आप बाहर से करा के ले आओ, मेरे पैर में दर्द स्टार्ट हो गया है।
तो इस तरह ये प्रोसेस किया है। तो कहने का मतलब स्ट्रगल करो, ख्वाब बड़े देखो, ठीक है। ख्वाब देखा था मैंने कि भाई मैंने बाहर जाना है, कुछ करना है। अब मैं यहाँ आया हूँ, कुछ कर रहा हूँ या नहीं कर रहा, बस ये ख्वाब था बाहर जाना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बताने का मतलब कि इस स्ट्रगल से गुज़र कर फिर यहाँ पहुँचे, और यहाँ पहुँचने के बाद ऐसा नहीं है कि स्ट्रगल ख़त्म हो गई। असल स्ट्रगल अभी जो है वो हम कर रहे हैं। जो आपको दिखता है कि इतनी आसान ज़िंदगी है यूरोप की या ये है, नहीं है। जितनी स्ट्रगल करोगे आप, जितनी मेहनत करोगे, उतनी आपकी लाइफ ईजी होती जाएगी। तो खैर हमारी स्ट्रगल जो है वो चल रही है और इसी तरह चलती रहेगी और इंशाअल्लाह आपको हम अपडेट रहेंगे, आपके साथ जुड़े रहेंगे, अपडेट करते रहेंगे और इसी तरह आ, कोशिश पूरी पूरी रहेगी कि अपने कंटेंट से आपको फ़ायदा पहुंचाए। And this is just because of all you guys के आज मेरे जो हैं वो टेन के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो गए हैं और वीडियो को बनाते बनाते एडिट करके अपलोड करने तक इंशाअल्लाह I don't know eleven K plus या ऑलमोस्ट ट्वेल्व के होने वाले हैं। This is just because of you. Once again thank you so much, thank you so much मुझे इतना सपोर्ट करने के लिए। And I know you will support me just like this in future also. उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वस्सलाम।